HELLO FRIENDS, स्वागत है आपके अपने चैनल नेक्स्ट Classes पर। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जो परिक्रमण ठोस का आयतन कैसे निकालेंगे इंटीग्रेशन के द्वारा, ठीक है ना। तो ये जो आयतन दे रखा है, ये जो फार्मूला है परिक्रमण ठोस का आयतन pi y square d x a से बी, वेयर वाई क्या है, y equal to f of x है, एक फंक्शन है जिसकी कोटि जो है एक्स इक्वल टू ए से एक्स इक्वल टू बी तक हमें आयतन Volume फाइंड करना है, ठीक है। और ये जो फार्मूला जो है ये डिप्लोमा से बाहर है, इसलिए मैं इस फार्मूले को प्रूफ नहीं करवा रहा हूँ, नहीं तो मेरे पास फार्मूला का प्रूफ भी है, ठीक है ना। तो ये डिप्लोमा में नहीं आएगा, ये डिप्लोमा से बाहर है, लिख चुका है, ठीक है ना। तो परिक्रमण ठोस का वक्र पृष्ठ अगर निकालना है तो curved surface of solid of revolution, ठीक है ना। तो वक्र पृष्ठ का जो रिवोल्यूशन होगा, ठीक है ना, वक्र पृष्ठ होगा सरफेस, तो two pi x equal to a से एक्स इक्वल टू बी तक वाई डी एस, ठीक है ना, where y equal to f of x, ये जो एक फंक्शन है एफ ऑफ एक्स का, कोटि एक्स इक्वल टू ए से एक्स इक्वल टू बी तक फाइंड करना है, और डी एस जो होगा अंडर रूट में one plus d y by d x का whole square into d x. समझ में आ रहा है? तो चलिए मैं एक बेलन का आयतन एवं वक्र पृष्ठ निकालूंगा, ठीक है ना। इसको फाइंड करते हैं हम लोग, बेलन का, बेलन का आयतन एवं वक्र पृष्ठ, ठीक है ना। तो जो volume and curved surface of a cylinder, English में बोलते हैं volume and curved surface of a cylinder, ठीक है। तो हम, मैं ये फाइंड करूंगा। तो बेलन का आयतन आप लोग जानते हैं कि पाई आर स्क्वायर एच होता है, और जो वक्र पृष्ठ होता है टू पाई आर कोष्टक में एच प्लस इंटू कोष्टक में एच प्लस आर होता है, ठीक है। तो इस, ये आता कहाँ से है, मैं इसको इंटीग्रेशन के द्वारा प्रूफ करूँगा, ठीक है। तो HELLO FRIENDS, तो चलिए बेलन का आयतन एवं वक्र पृष्ठ निकालते हैं, ठीक है ना। तो मैं एक एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस खींचूंगा, ये है वाई एक्सिस और ये है एक्स एक्सिस, ठीक है। इस पर मैं ए एल बी बी और ये है एम, ठीक है। इसको मैं ये जो मान लीजिए ये एक है, क्या है, आयत है, इसको मैं चारों तरफ यानी कि एक्स एक्सिस के चारों तरफ घुमाता हूँ इसको, ठीक है, रोटेट करता हूँ, तो ये एक बेलन की तरह बन जाएगा, ठीक है, बेलन की तरह बन जाएगा। कुछ चारों तरफ रोटेट करूँगा तो बेलन की तरह बन जाएगा, जिसका ये, ये हो जाएगा और ये जो होगा रेडियस हो जाएगा। इसी तरह इधर भी ऐसा हो जाएगा, यहाँ पर ये जो पॉइंट है एल है, ठीक है, और ए तो ए डैश, बी तो बी डैश, तो ए बी एम एल को हम घुमा रहे हैं एक्स एक्सिस के सापेक्ष रोटेट करेंगे तो ये बेलन हमें प्राप्त हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो ये जो पॉइंट है यहाँ से ये है जीरो और ये है यहाँ से जो दूरी है ओ एल जो दूरी है O L is equal to A है, ठीक है ना। तो O M is equal to क्या हो जाएगा, ये जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसकी जो हाइट है एच है, ठीक है, एच है, ठीक है। तो ओ एम जी जो is equal to क्या हो जाएगा, ए प्लस एच। इतना समझ में आ रहा है? O M is equal to A plus H हो जाएगा, ठीक है। तो हमें Volume फाइंड, फाइंड करना है, ठीक है ना। तो Volume जो फाइंड करना है यहाँ से लेकर के यानी कि ए से लेकर के ए प्लस एच तक, ये ओ एल ए है और O M A plus H है, यहाँ तक Volume फाइंड करना है। तो Volume मैं लिखूंगा यहाँ पे, Volume का ये फार्मूला जो है पाई, सॉरी आई मैं अभी ये जो फंक्शन हमें निकालना है y equal to f of x निकालना है, तो हम क्या निकालेंगे, ये जो आर है, आर है, ये भी आर होगा, आर होगा, तो ये जो एक्स अक्ष पे, सॉरी, तो y इजकल टू जो इसका फंक्शन जो होगा y इजकल टू आर होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ से जाएगा y अक्ष से यहाँ पे y equal to R हो जाएगा ये ये पॉइंट, ठीक है ना। तो y equal to ये हो जाएगा, सॉरी ये हो जाएगा y equal to are, ठीक है। फंक्शन जो आ गया y equal to are आ गया, तो y equal to are आ गया फंक्शन। तो अब हमें वॉल्यूम फाइंड करना है, तो volume equal to formula होता है integration of pi into integration of a से बी दिया है, तो ए से हमें ए प्लस एच तक ज्ञात करना है, ए से ए प्लस एच तक, ठीक है ना। और वाई स्क्वायर डी एक्स यानी कि वाई का वैल्यू वाई स्क्वायर डी एक्स, ठीक है। तो वाई स्क्वायर डी एक्स निकाल रहे हैं, ठीक है ना। तो हम वॉल्यूम इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ से हम वॉल्यूम क्या करेंगे, पाई इंटीग्रेशन ऑफ ए से a plus h, y square की जगह पर आर लिखेंगे, वाई की जगह पर आर, तो क्या हो जाएगा आर स्क्वायर, आर स्क्वायर, ठीक है, डी एक्स, समझ आया, आर स्क्वायर डी एक्स। तो हम यहाँ पे वॉल्यूम जो हो जाएगा, वॉल्यूम क्या होगा, वॉल्यूम जो होगा आर स्क्वायर तो पाई पहले इसी तरह रहेगा, आर तो कांस्टेंट है तो आर स्क्वायर हो जाएगा, और एक्स है डी एक्स का जो इंटीग्रेशन होगा एक्स होगा, और इसका जो लिमिट जो लगेगा ए से ए प्लस एच तक लगेगा, ए से ए प्लस एच तक, ठीक है ना। तो वॉल्यूम जो होगा पाई आर स्क्वायर, पहले हम क्या करेंगे अपर लिमिट भरेंगे, तो एक्स के ऊपर अपर लिमिट यानी कि ए प्लस एच और माइनस करके लोअर लिमिट यानी कि एक्स की जगह पे ए डालेंगे तो ए होगा, तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा, तो वॉल्यूम जो आएगा आपका पाई आर स्क्वायर और ये होगा एच, ये आपका वॉल्यूम होगा, ठीक है ना। बेलन का वॉल्यूम निकल गया पाई आर स्क्वायर एच। अब इसका वक्र पृष्ठ हमें फाइंड करना है, तो वक्र पृष्ठ फाइंड करने के लिए मैं अभी इसको मिटाऊंगा, इसके बाद वक्र पृष्ठ इसका फाइंड करूंगा। तो चलिए इसका वक्र पृष्ठ हम फाइंड करते हैं। तो हमें क्या वक्र पृष्ठ के लिए आवश्यकता पड़ेगी, वाई आवश्यकता पड़ेगी, तो y equal to are है, ठीक है ना। और d y by d x की भी आवश्यकता पड़ेगी, d x equal to one plus d y by d x का होल स्क्वायर, ठीक है ना। तो हमें y equal to are दे रखा है, तो d y by d x निकालेंगे is equal to ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, d y by d x zero. तो हम सरफेस फाइंड करेंगे, सरफेस जो होगा, सरफेस का जो फंक्शन है सरफेस तो टू पाई Two pi integration of A से बी तक, ए से बी तक है तो हम क्या लिखेंगे, ए से ये जो है ए से ओ एल जो है मैं लिख दे रहा हूँ O L equal to A first में लिखे थे, और ओ एम जो है था ए प्लस एच तक था, तो ए से ए प्लस एच तक, और वाई डी एस तो वाई की जगह पर क्या लिखेंगे आर, और डी एस के जगह पे ये लिखेंगे रूट में one plus d y by d x का होल स्क्वायर और डी एक्स, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। तो हम सरफेस फाइंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू पाई ए से A plus H into R, और ये जो होगा d y by d x की जगह पर हम जीरो रखेंगे तो ये जो वैल्यू आप, आपकी जो आ जाएगी वन आ जाएगी, तो आर लिख दिया हमने, d y by d x put करेंगे तो जीरो, तो ये हो जाएगा वन, तो वन अंडर रूट से बाहर निकलेगा तो वन ही होगा, तो आर डी एक्स हो जाएगा। समझ में आ रहा है। तो सरफेस जो होगा टू पाई आर का आर कांस्टेंट है तो आर कांस्टेंट बाहर निकाल दिया, और यहाँ पर इंटीग्रेशन ऑफ ए से A plus H one d x, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ, तो ए तो क्या हो जाएगा, सरफेस जो आएगा, सरफेस जो आएगा टू पाई आर, तो टू पाई आर लिख दिया, टू पाई आर ए से ए प्लस और वन डी एक्स है तो वन का इंटीग्रेशन जो होगा एक्स, और इसका लिमिट जो लगेगा ए से ए प्लस एच तक लगेगा, ए से ए प्लस एच तक, ठीक है। तो सरफेस जो आएगा टू पाई आर, पहले अपर लिमिट डालते हैं तो एक्स की जगह पर ए प्लस एच डालेंगे, माइनस करके लोअर लिमिट एक्स की जगह पर ए आर डालेंगे तो ए से ए कैंसिल, तो सरफेस जो आएगा सरफेस वक्रपृष्ठ जो आएगा टू पाई आर एच आ जाएगा, टू पाई आर एच, ठीक है, जहाँ आर जो है बेलन का रेडियस है, एच जो है बेलन का हाइट है, ठीक है। तो संपूर्ण वक्र पृष्ठ हमें फाइंड करना हो, अब मैं इसे मिटा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं ये मिटा दिया, नोट करते जाइए कॉपी पे। तो संपूर्ण वक्र पृष्ठ जो होगा, टोटल सरफेस जो होगा, Total surface equal to क्या होगा, टोटल जो सरफेस होगा आपका ये जो होगा एक two pi R H plus ये जो है इस, ये तो इस यहाँ तक का सरफेस निकला, यहाँ से यहाँ तक का, यानी कि A A dash B B dash, इसका surface two pi R H है। और इस जो है ये वॉल्यूम जो है ये रेडियस है और ये एक वृत्त टाइप का बन रहा है, तो इसका भी हमें सरफेस फाइंड करना है। तो इधर भी एक वृत्त टाइप का बन रहा है और इधर भी एक वृत्त टाइप का बन रहा है, तो ये पाई आर स्क्वायर इसका सरफेस हो जाएगा इस वृत्त का, और इधर का सरफेस जो होगा प्लस पाई आर स्क्वायर, समझे? तो जो टोटल सरफेस होगा, टोटल सरफेस जो होगा two pi R H plus क्या हो जाएगा pi R square plus pi R square, यानी कि टू पाई आर स्क्वायर, ये आपका टोटल सरफेस होगा बेलन का टोटल सरफेस। और ये जो होगा आपका सरफेस इसका हमने फाइंड करा और इसका वॉल्यूम जो आया था पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना। तो ये डिप्लोमा में भी आ चुका है और इसके बाद मैं लंब शंकु का आयतन एवं वक्र पृष्ठ निकलवाऊंगा, ठीक है ना। उसका वॉल्यूम फाइंड करूंगा, लंब शंकु का वॉल्यूम और उसका टोटल सरफेस और सरफेस फाइंड करूंगा, ठीक है ना, जो उत्तर प्रदेश डिप्लोमा 2010 में आ चुका है और 2020 में भी आने की संभावना इसकी हो सकती है, ठीक है। HELLO FRIENDS, तो लंब शंकु का आयतन एवं वक्र पृष्ठ जो 2010 में आ चुका है डिप्लोमा में और 2020 में आने की संभावना है, वो मैं मेरी दूसरे वीडियो में अपलोड होगी, ठीक है ना। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।